Hello kids, welcome back to my YouTube channel Kids Learning. मैं आशा करती हूँ कि आप सभी स्वस्थ होंगे, खुश होंगे, अपना कार्य कर रहे होंगे। चलिए आज हम करेंगे DOE द्वारा दी गई वर्कशीट दिनांक 27/10/2021, क्रमांक संख्या 98। आज की वर्कशीट English वर्कशीट है जो क्लास 4 के लिए है। यहाँ पर ए बी सी आपका जो भी सेक्शन हो लिख लीजिएगा। ये आपकी टेक्स्ट बुक मैरीगोल्ड से ली गई है, unit 5, do not be afraid of dark, page number 74। यहाँ पे स्टूडेंट अपना नाम लिखेंगे, यहाँ पे टीचर का नाम। तो चलिए बच्चों बिना किसी देरी के वर्कशीट शुरू करते हैं। Good morning student, hope you are stay staying safe at home. Good morning प्यारे बच्चों, आशा करती हूँ कि आप सभी घर में सुरक्षित होंगे। Children, sometimes two words can be com-, combined together to make the new words like black plus board, blackboard, sun plus sign, sunshine, etc. They call, they are called compound words. बच्चों आपने कभी दो वर्ड्स को जोड़ा है? दो वर्ड्स को जोड़ते हैं तो एक नया वर्ड तैयार होता है, जैसे ब्लैक काला और बोर्ड, दोनों को मिला देंगे तो ब्लैक बोर्ड काला बोर्ड जिस पे लिखती हैं, और ये सन साइन, इन दोनों को जोड़ेंगे तो क्या बन जाएगा? Sunshine. They call compound words, उसे क्या कहते हैं? कंपाउंड वर्ड्स कहते हैं। चलिए आगे देखते हैं। Now look at the following picture carefully and write the compound words that can be made by joining the two pictures in the space given below. यहाँ पे देखिए बच्चों, आपको कुछ पिक्चर दी गई, दो पिक्चरों को जोड़कर एक पिक्चर बनी है। इसमें आपको वर्ड्स लिखना है, कंपाउंड वर्ड्स। तो देखिए चलिए बढ़ते हैं। पहला क्या दिया है, आप ये पिक्चर देख के क्या लगता है ये क्या है? ये है टूथ यानी दांत। तो उसकी स्पेलिंग लिख देते हैं T double O T H, tooth यानी ये हमारे दांत हैं, टूथ। और ये क्या है? प्लस, ये क्या आपको दिख रहा है? ये ब्रश है। तो यहाँ पे brush, B R U S H, brush. तो इन दोनों को जोड़ देंगे तो क्या बन जाएगा बच्चों? टूथ ब्रश। तो लिख दीजिए T double O T H B U, अरे sorry, B R U S H toothbrush. चलिए आगे देखते हैं, आगे क्या दिया हुआ है। ये है बास्केट, ये पिक्चर बास्केट की है, तो यहाँ पे लिख दीजिए B A S K E T basket plus ये क्या है, ball, B A double L ball. तो यहाँ पे ये दोनों को मिला देंगे तो क्या बनेगा, बास्केट बॉल। तो यहाँ पे आप लिख दीजिए बास्केट बॉल। और तीसरा क्या है, ये देखिए ये स्टार है, तो यहाँ पे लिख दीजिए S T A R star, और ये क्या है, प्लस ये फिश है, तो एफ आई एस एच, तो ये बन गई, दोनों को मिला देंगे तो बन जाएगा स्टार फिश। क्या बन जाएगा बच्चों, स्टार फिश। ठीक, चलिए आगे बढ़ते हैं बच्चों, आगे क्या दिया हुआ है, Talk time. Dear children, look at the picture given on the right hand side carefully. What do you think the people in the picture are talking about? Image, imagine and create their dialogues, say them out loud and write them in your notebook. You may take up helps your elders too. यहाँ पे बच्चों आपको राइट हैंड साइड पे पिक्चर दी गई, इसे ध्यान से देखिए। ये आ, सारे लोग आपस में क्या बातें कर रहे होंगे, इनके डायलॉग को अपनी कॉपी में लिखिए, लाउड से रीड करिए। ये इस बच्चे की मदर है और ये इसका फादर होगा और ये रोहन है इसका बच्चा। रोहन कह रहा है पापा से कि पापा please do not leave my cycle, please पापा प्लीज टाइटली। तो मम्मी कहती है वाह रोहन यू आर पक्का बका, बहुत अच्छा कर रहे हैं, चलो इसी तरह से चलाओ, प्लीज केयरफुली। इस तरह से कुछ डायलॉग क्रिएट करके अपने नोटबुक में लिखिए। Note for teacher, the teacher should reach out to the student for the better understanding of the worksheet as per need. अभिभावकों के लिए सुझाव है कि बच्चों से जल प्रदूषण के बारे में चर्चा कीजिए और अपने वातावरण को स्वच्छ बनाने में हम क्या सहायता कर सकते हैं, इस संबंध में भी चर्चा कीजिए।
आज का कोविड का मैसेज है कि जब भी बाहर निकले बच्चों, दो गज की दूरी बना के चले। कोरोना को हराना है तो दो गज की दूरी बनाना है। उम्मीद करते हैं कि आपको मेरी वर्कशीट पसंद आई है। अगर पसंद आई है तो लाइक करें, शेयर करें। अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो चैनल को फटाफट से सब्सक्राइब कर दें, जिससे आपको नोटिफिकेशन मिलती रहे मेरी हर वीडियो की। तब तक अपना ध्यान रखें। Bye bye.